नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। मैं Yasshveer kashyap choudhary फिर से आप लोगों का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पे। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग बहुत ही मस्त, जबरदस्त होंगे और खुश होंगे। दोस्तों, अगर अभी तक आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर दें ताकि मुझे और भी मज़ेदार वीडियोस बनाने में आपका सहयोग मिल सके। तो दोस्तों, इस वक्त की सबसे बड़ी खबर वो निकल करके आ रही है कि देखिए, अभी कुछ दिन पहले ही टाइगर 3 का पोस्टर रिलीज हुआ था। उस पोस्टर पे साफ-साफ बड़े-बड़े शब्दों में लिखा हुआ था कि दिस दिवाली, यानी टाइगर 3 रिलीज हो रही है दिवाली पर। और वहीं दूसरी तरफ अभी की एक और खबर निकल करके आ रही है कि नवंबर में ही, और दिवाली पड़ रही है नवंबर में, नवंबर में ही दूसरी फिल्म जो बहुत बड़ी फ्रेंचाइजी की फिल्म है, Director उसके प्रशांत नील हैं, फिल्म का नाम है सालार। जी हाँ, प्रभास की मच अवेटेड फिल्म सालार भी ऑलमोस्ट दिवाली पर ही रिलीज होने की संभावना जताई जा रही है। जी हाँ, दोनों के क्लैश होने की संभावना जताई जा रही है। और अगर दोनों फिल्में आपस में क्लैश करती हैं तो मैं आपको बता दूं, इससे दोनों ही फिल्मों को बहुत बड़ा नुकसान होने वाला है। जी हाँ, दोनों ही फिल्मों को नुकसान होगा क्योंकि स्क्रीन्स नहीं मिलेंगी, ऑडियंस बट जाएगी। सलार भी जो है पैन इंडिया लेवल की फिल्म है और टाइगर 3 जो है वो टाइगर की फ्रेंचाइजी है। पहले आई थी एक था टाइगर, फिर आई टाइगर जिंदा है और अब आ रही है टाइगर 3। और SALMAN KHAN की ये ब्लॉकबस्टर फिल्म है। दोनों, दोनों ही फ्रेंचाइजी ने बहुत अच्छा कलेक्शन किया था। वहीं दूसरी तरफ है प्रशांत नील, जिन्होंने केजीएफ चैप्टर 1 और चैप्टर 2 जैसी धमाकेदार फिल्मों से इंडस्ट्री को अवगत कराया और पूरी दुनिया में बहुत ही नाम कमाया। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि दिवाली पे आ रही है SALMAN KHAN की टाइगर 3, यशराज बैनर तले बनी हुई ये फिल्म है और बहुत बड़ी ह्यूज फैन फॉलोइंग है SALMAN KHAN की। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि दोनों ही एक्टर, एक तरफ प्रभास ने जो है अपनी पिछली फिल्म आदि पुरुष से ऑडियंस को निराश किया था, वहीं दूसरी तरफ SALMAN KHAN की फिल्म जो रिसेंटली आई थी किसी का भाई किसी की जान, बुरी तरीके से बॉक्स ऑफिस पर पिट गई थी। और अब दोनों ही मेगा स्टार हैं, ऑडियंस इनको बहुत प्यार देती है, बहुत अच्छे एंटरटेनर हैं दोनों, और दोनों ही पब्लिक के चहेते हैं। तो देखना यह होगा कि दोनों फिल्में अगर एक ही दिन दिवाली पे, मे बी 1 वीक पहले या 1 वीक बाद भी अगर रिलीज होती हैं, तो दोनों कहीं ना कहीं एक दूसरे को कंपटीट करेंगी और बाजी वही मारेगा जिसके स्टोरी में दम होगा, जिसकी कहानी अच्छी होगी, जिसके कंटेंट अच्छे होंगे। और ऑडियंस इस समय कंफ्यूज कहीं ना कहीं जरूर हो जाएगी कि इन दोनों के फाइट में किसे सबसे ज्यादा फायदा होगा और किसे सबसे ज्यादा नुकसान होगा। वैसे जहां तक मुझे लगता है कि प्रशांत नील इतनी बड़ी गलती तो नहीं करेंगे कि वो टाइगर 3 के साथ अपनी मूवी सालार लेकर के आए।
अगर टाइगर थ्री के सामने सालार रिलीज होती है तो नो डाउट प्रशांत नील को बहुत बड़ा नुकसान होगा और सालार में भी वैसा परफॉर्मेंस ना कर पाया जैसा परफॉर्मेंस उसे करना चाहिए। और अगर परफॉर्मेंस कर भी देती है अपनी स्टोरी के दम पे तो भी उसे नुकसान का सामना झेलना होगा, क्योंकि दिवाली पे टाइगर थ्री अगर फिल्म में जरा सा भी जरा सा भी स्टोरी लाइन या उसका प्रेजेंटेशन अगर बढ़िया हुआ तो सलमान खान की जो फैन फॉलोइंग है वो प्रभास के फैन फॉलोइंग के ऊपर कहीं ना कहीं भारी पड़ सकती है, या ये कहिए कि प्रभास भी सलमान खान के ऊपर भारी पड़ सकते हैं, क्योंकि जिस तरीके से बाहुबली के बाद उनका एक क्रेज बना, लेकिन उनकी जो है राधे श्याम हो या फिर उनकी जो साहो फिल्म हो वो बॉक्स ऑफिस पे बहुत कुछ खास कमाल नहीं की और सबसे डिजास्टर साबित हुई आदि पुरुष, उसके कारण भी उन्हें बहुत ट्रोल किया जा रहा है। अब देखना यह होगा कि टाइगर थ्री और सालार में से कौन बॉक्स ऑफिस का किंग बनता है और किसकी दिवाली बनती है। ऑडियंस होप सो, हम चाहते हैं कि ऑडियंस भी दोनों का साथ दे, दोनों मूवी अच्छी हो और दोनों मूवी जो है बढ़िया बिजनेस करे, बढ़िया कलेक्शन करे और एक कदम और जो है फिल्म इंडस्ट्री को आगे की ओर ले जाए। लेकिन अगर दोनों फिल्म आपस में क्लैश कर जाती है तो नुकसान दोनों ही को होगा। अगर दोनों फिल्मों में मिनिमम से मिनिमम अगर तीन वीक का डिफरेंस हो तो शायद किसी भी मूवी को नुकसान नहीं होगा, चाहे सालार हो चाहे टाइगर थ्री हो। अगर टाइगर थ्री दिवाली पे रिलीज हो रही है तो नो डाउट उनके सामने, सलमान खान के सामने जिस तरीके की उनकी फैन बेस है उसके सामने कोई भी मूवी टिकेगी नहीं। और अगर सालार, जिस तरीके की सालार मूवी जिसके डायरेक्टर प्रशांत नील है, अगर वो दिवाली के बाद भी नवंबर में ही, अगर वो दिवाली के दो वीक बाद भी अगर फिल्म को रिलीज करते हैं तो उनका भी फैन फॉलोइंग और प्रशांत नील के डायरेक्शन के कायल ऑडियंस हैं जो उनका फैन बेस बना करके रखेंगे, जो लॉयल है। लेकिन दिवाली जो है, दिवाली पे अगर दोनों फिल्में क्लैश कर जाती हैं तो नो डाउट हम और आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि किस मूवी को देखें और ना देखें। और अगर दोनों मूवी देखते हैं तो कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत तो नुकसान दोनों को ही झेलना पड़ेगा, जिससे बॉक्स ऑफिस कलेक्शन पे बहुत ज्यादा ही बहुत ज्यादा ही क्लैश देखने को मिलेगा और कलेक्शन में बहुत ज्यादा गिरावट आ सकती है किसी भी मूवी को, कंटेंट वाइज भी। लेकिन अगर दोनों के डिफरेंसेस होते हैं रिलीज में तो नो डाउट दोनों ही अच्छा बिजनेस करेंगे। अगर स्टोरी थोड़ी बहुत ऊपर नीचे या थोड़ा बहुत भी अगर दोनों में डिफरेंसेस रहा या स्टोरी में थोड़ी सी कमियां भी रही या प्रेजेंटेशन में भी थोड़ी सी कमी रही, लेकिन वो अच्छा कलेक्शन निकाल देगी। और अगर दोनों में से किसी भी मूवी का पलड़ा अगर थोड़ा सा भी भारी या हल्का हुआ तो नुकसान दोनों को झेलना पड़ेगा। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, और तब तक के लिए गुड बाय। और चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करना, लाइक करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नए अपडेट के साथ। नमस्कार।